ओम नमस्षिवा राधे राधे आई ये सुनते हैं नाग पंचमी की सबसी प्राचीन कथा जब नाग देव बने भाए प्राचीन काल में एक सेट जी के साथ पुत्र थे, साथों के विवा हो चुके थे सबसी छोटे पुत्र की पत्ने, स्रिष्चरित्र की बीदुसी और सुसील थी, परन्तु उसका भाई नहीं था एक दित बड़ी बहों ने घर लिपने को पीली मिट्टी लाने के लिए सभी बहों को साथ चरने को कहा तो सभी डलिया और खुर्पी लेकर मिट्टी खोदने लगी, तभी वहां एक सर्फ निकला, जिसे बड़ी बहों खुर्पी से मारने लगी यह देखकर छोटी बहों ने उसे रोकते हुए कहा, मतमारो इशे, यह बेचारा निरपराद है यह सुरकर बड़ी बहों ने उसे नहीं मारा, तब सर्फ एक और जा बैठा, तब छोटी बहों ने उसे कहा हम अभी लोट कर आती हैं, तुम यहां से जाना मत, यह कहकर वह सबके साथ मिट्टी लेकर घर चली गए और वहां कामकाज में फसकर, सर्फ से जो वादा किया था, उसे भोल गए दूसरे दिन वह बात याद आए तो, सबको साथ लेकर वहां पहुची और सर्फ को उस अस्थान पर बैटा देखकर बोली, सर्फ भैया नमस्का सर्फ ने कहा, तु भैया कह चुकी है, इसलिए तुझे छोड़ देता हूँ नहीं तो जूठी बात कहने के कारण तुझे अभी दस लेता वह बोली, भैया मुझे से भोल हो गई, उसकी छमा मांगती हूँ तब सर्फ बोला, अच्छा, तु आज से मेरी बहन हुई, और मैं तेरा भाई हुआ तुझे जो मांगना हो, मांग लो वह बोली, भैया मेरा कोई भाई नहीं है, अच्छा हुआ, जो तु मेरा भाई बन गया कुछ दिन ब्यती थोने पर, वह शर्फ मनुश्य का रूप रखकर, उसके घर आया और बोला कि, मेरी बहन को भीरतू सब ने कहा कि, इसके तो कोई भाई नहीं था तो वह बोला, मैं दूर के रिष्टी में इसका भाई हूँ, बच्पन में ही बाहर चला गया था उसके विश्वास दिलाने पर, घर के लोगों ने छोटी को उसके साथ भेज दिया उसने मार्ग में बताया कि, मैं वही सर्फ हूँ, इसलिए तु डरना नहीं और जहां चलने में कतनाई हो, वहां मेरी पूच पकड़ लेना उसके कहे अनुसार ही किया, और इस प्रकार वह उसके घर पहुच गई वहां के धनैश्वर्य को देखकर, वह चकित हो गई एक दिन सर्फी माता ने उसे कहा, मैं एक काम से बाहर जा रहे हूँ तु अपने भाई को ठंधा दूद पिला देना, उसे यह बात ध्यान न रहे और उसे गर्म दूद पिला दिया जिसमें उसका मुख बहतर तल इसके से जल गया यह देखकर, सर्फ के माता बहुत क्रोधित हुई, परन्तु सर्फ के समझाने पर सांथ हो गई तब सर्फ ने कहा कि बहन को अब उसके घर भीर देना चाहिए, तब सर्फ और उसके पिता ने उसे पहुत सा सुना चाड़ी जवाहराद वस्त्राभू सड़ाद दीकर उसके घर पहुचा दिया इतना धेर सारा धन देकर बड़ी बहुने इस्या से कहा भाई तो बड़ा धनवान है, तुझे तो उससे और भी धन लाना चाहिए सर्फ ने यह अचन सुना तो सब वस्त्री सोने की लाकर दे दी, यह देकर बड़ी बहुने कहा इन्हें ज़ारने की ज़ारू भी सोने की होनी चाहिए, तब सर्फ ने ज़ारू भी सोने की लाकर रख दी सर्फ ने छोटी बहु को हीरामर्यों का एक अजबु थार दिया था, उसकी प्रसंसा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली की सेट की छोटी बहु का हार यहां आना चाहिए राजा ने मंत्री को हुक्म दिया की उससे वह हार लेकर सिक्र ही उपस्थि थो मंत्री ने सेट्स जी से जाकर कहा की महारानी जी छोटी बहु का हार पहनेंगी वह उससे लेकर मुझे दे दो सेट्स जी ने डर के कार छोटी बहु से हार मंगा कर दे दिया छोटी बहु को यह बात बहुत बुरी लगी उसने अपने सर्प भाई को याद किया और आने पर ब्रातना किया भैया, रानी ने हार छेन दिया है तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गले में रहे तब तक के लिए सर्प बन जाए और जब वह मुझे लवटा दे तब ही रो और मणियों का हो जाए सर्प ने ठीक वैसा ही किया जैसे ही रानी ने हार पहना वैसी ही वह सर्प का बन गया यह देखकर रानी चीख पड़ी और रोने लगी यह देखकर राजा ने सेट के पास खबर भेजी की छोटी वह को तुरंत भेजो सेटी डर गय की राजा ने जाने क्या करेगा विश्वयम छोटी वह को साथ लेकर उपस्थित हुए राजा ने छोटी वह से पूछा तुने क्या जादू किया है मैं तुझे डंड दूंगा छोटी वहु बोली राजन ध्रिष्टता छमा कीजिए यहार ही ऐसा है कि मेरे गले में हीरों और मणियों का रहता है और दूसरे के गले में सर तो बन जाता है यह सुग कर राजा ने वह सर बना हा उसे देकर कहा अभी पहन कर दिखाओ छोटी वहु ने जैसे ही उसे पहना वैसे ही ही फीरों मणियों का हो गया यह देकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रशन होकर उसे बहुत सी मुद्राएं पुरस्कार में दी छोटी वह अपने हार और इंसहित घर लवटाई उसके धन को देखकर बड़ी वहु ने इस्या के कारण उसके पती को सिखाया की छोटी वहु के पास कहें से धनाया है यह सुनकर उसके पती ने अपनी पतिन को बुला कर कहा ठीक ठीक बता की यह धन तुझे कौन देता है तब वो सर्प को याद करने लगी तभी उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा यदि मेरी धर्म बहन के आचरण पर संदेह प्रकट करेगा तो मैं उसे खा लूँगा यह सुनकर छोटी बहु का पती बहुत प्रशन हुआ और उसने सर्प देवता का बड़ा सतकार किया उसी दिन से नाकमज में का तेवहार मनाया जाता है और इस प्रियां सर्प को भाई मान कर उसकी पूजा करती हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंड करें, शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओल पर शिट करनें ताकि आगे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके धन्यवाद पूजा सब्सक्राइब करें